दोस्तों, आप देख रहे हैं sundar bihar. आज संडे है और मैं हाजिर हूं sunday comment box लेकर के। मछली के शिकार से जुड़ा हुआ कोई भी सवाल है जो sundar bihar चैनल के ऊपर कमेंट में आता है, हम कोशिश करते हैं उसी दिन जवाब देने के लिए। अगर कोई सवाल ऐसा है जिसको समझाने के लिए समय चाहिए तो उसको हम comment box में शामिल करते हैं ताकि हमारे व्यूअर को अच्छा से समझ में आ जाए। दोस्तों, हम कोई भी सवाल नहीं छोड़ते हैं। अगर कोई सवाल छूट जाता है तो उसको हम अगले संडे को शामिल कर लेते हैं। दोस्तों, तो प्लीज़ आप भी सवाल कीजिए, हम कोशिश करेंगे आपके सवालों का जवाब देने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं आज का पहला कमेंट किनका है। पहला कमेंट है इमरान खान के तरफ से। लिखते हैं कि चार किलो सात सौ ग्राम की मछली मारी। मैं आपको thank you बोलूँगा सर, आपने शिकार किया, शिकार करने के बाद से जवाब दिया सर, कमेंट करके बताया ताकि हमारे जो दूसरे व्यूअर हैं उनको भी ये पता चले कि आपने किस चारा से शिकार किया। तो दोस्तों देखिए, इस वीडियो के स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा होगा, हमने गुच्छा वाला हुक का इस्तेमाल किया है और चारा बना करके दिखाया था। इस वीडियो को आप भी देखिए और इससे अपना शिकार कीजिए। अगला कमेंट है मोहम्मद सलमान की तरफ से। लिखते हैं कि सर, मैं शिकार करने के लिए मैं शिकार करने गया था, मेरे पड़ोस के जो लोग थे वो सब चाइना fish का शिकार कर रहे थे, उनको मिला लेकिन मुझे एक भी नहीं मिला और चारा भी सेम था। ऐसा क्यों हुआ सर? देखिए सर, इसका दो वजह हो सकता है। एक तो आपने ऐसे जगह का चुनाव किया होगा जहां पर वो मछली नहीं है। दूसरा, आपने वहां चराई नहीं डाला होगा। अगर मछली नहीं है, आसपास में दूसरे जगह मछली है, तो इसका मतलब है कि आपके पास मछली नहीं आ रही है क्योंकि आपने वहाँ ग्राउंड बेट नहीं डाला है। आप जब भी जहाँ शिकार करें वहाँ से कम से कम पाँच सात मीटर आगे तक, यानी दाहिने बाएं और सामने की तरफ पानी में दूर तक ग्राउंड बेट डालना चाहिए, यानी मछली को पास बुलाने के लिए चराई डालना चाहिए। उसके बाद से आप शिकार करें, लेकिन चराई भी बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे और ज़्यादा बड़ा बड़ा जो चारा है वो नहीं डालेंगे, बिल्कुल भुरभुरा किस्म का डालेंगे ताकि मछली खाए तो उसको खाने के लालच में थोड़ा आगे बढ़े, फिर वो थोड़ा सा खाए तो फिर थोड़ा आगे बढ़े। इस तरह से आपके हुक के पास आएगी जहां उसको ज़्यादा चारा दिखाई देगा और आपके शिकार में आ सकती है। तो इसका ख्याल कीजिएगा। जब भी आप शिकार करने जाएं ऐसे जगह का चुनाव करें जहां मछली हो सकती है। अगर नहीं है तो ग्राउंड बेट डालिए वहां पे ताकि मछली का आसानी से शिकार हो। Thank you sir. अगला कमेंट है बार नेमन नॉन ग्रूम की तरफ से। लिखते हैं कि हम लोग सर हिल एरिया में बताते हैं कि बारिश के पानी उधर लाल हो जाता है, मतलब मिट्टी जो है लाल मिट्टी के जैसा है तो पानी लाल हो जाता है। तो बता रहे हैं कि नदी में हम किस चारा का इस्तेमाल करें, कैसे शिकार करें। देखिए सर, जब भी बारिश के मौसम में जिस एरिया में आप रहते हैं वहाँ कैसा मिट्टी है उसके हिसाब से पानी का कलर हो जाता है। कभी पीला हो जाता है, कभी हल्का गंदला काला के जैसा हो जाता है और कभी आप जैसा बता रहे हैं लाल उस तरह से हो जाता है।
तो उस समय जब बारिश होती रहती है, पानी का बहाव तेज़ रहता है, मछली का शिकार करने के लिए आप दो तरीका आजमाएंगे। पहला, अभी इस वीडियो का बैकग्राउंड में देखिए किनारे वाला हिस्सा दिखाई दे रहा है, जहां आपने देखा थोड़ा सा घास है। तो कभी भी आप बारिश के बारिश के मौसम में शिकार करें तो देखिए बैकग्राउंड में किस तरह से घास है, ऐसे जगह का चुनाव करें क्योंकि मछली किनारे की तरफ आती है सब। जब पानी गंदा होता है, मटमैला होता है, बारिश होती रहती है, होता है, बारिश रुक जाता है तो मछली किनारे आती है, क्योंकि उसको किनारे की तरफ पानी से, यानी पानी जो ऊपर के तरफ से ढल करके नीचे जाता है नदी में, तालाब में, डैम में, तो उसके साथ बहुत सारा नेचुरल चारा जो है पानी के अंदर जाता है। तो इसलिए मछली उसी के तलाश में किनारे के तरफ रहती है और कम पानी में रहती है। तो इसका ख्याल कीजिए, बारिश के मौसम में आप जहाँ नदी या तालाब या डैम हो, एक मीटर से ज़्यादा गहराई हो, दो मीटर गहराई हो, उस जगह पर अपना चारा डालिए, डाल करके शिकार कीजिए और बेहतर शिकार होता है। कोई भी चारा है आप डालिए बरसात के मौसम में, तो आप इसका ख्याल कीजिएगा। दूसरा चीज़ है कि आप थोड़ा सा मुर्गी का अंडा, अगर आप जो कार्प मछली है उसका शिकार कर रहे हैं तो थोड़ा सा मुर्गी का अंडा बेसी मिलाइए, या मतलब ज़्यादा मिलाइए और मिला करके चारा बनाइए और बेहतर तरीके से शिकार कीजिए। Thank you sir. अगला कमेंट है शुभ कुमार के तरफ से, लिखते हैं कि सर pothiya मछली पकड़ने के लिए होममेड fishing hook बनाइए। देखिए सर, मैं इसका जल्द ही वीडियो अपलोड अपलोड करूंगा, लेकिन आपको मैं थोड़ा सा हिंट्स देता हूं कैसे बनाएंगे। कपड़ा सीने वाला जो पतला सुई होता है, जो छोटा छोटी सुई है और पतली होती है, वो वाली सुई आप ले करके किसी पत्थर पर या सील बट्टे के ऊपर उसको घिसिए, धीरे धीरे, बिल्कुल स्लो, थोड़ा घिसना पड़ेगा, पंद्रह मिनट, बीस मिनट, आधा घंटा भी लग सकता है, आपके ऊपर है कि आपका हाथ कितना देर तक साथ दे रहा है। यानी जितना नोकीला बनाएंगे उतना तेज़ी से मछली का शिकार होगा। तो पहले आप उसको घिसेंगे, घिसने के बाद से किसी लोहे से या किसी और चीज़ से उसको पकड़ करके दबाइए। दबाने के बाद से उसको गैस चूल्हा के ऊपर, मोमबत्ती के ऊपर रख करके गर्म कीजिए, बिल्कुल लाल, और उसको थोड़ा ठंडा होने दीजिए। ठंडा हो जाने के बाद से आप किसी कलम से या कोई गोल चीज़ से जो पतला हो उसके नीचे उस सुई को दबा करके ऊपर की तरफ बैंड करेंगे, बिल्कुल यू के जैसा टर्न करके, यानी घुमा करके यू के जैसा बनाएंगे तो ये fishing hook हो जाता है। लेकिन इसमें शर्त है कि आप अच्छा तरीके से सुई को गर्म होने दें, बिल्कुल लाल होने दें। लाल होने के बाद से उसको ठंडा कर दीजिए। ठंडा होने के बाद से बेंड कीजिए। बेंड करने के बाद से जब आपका fishing hook तैयार हो जाए उसको वापस गर्म कीजिए। गर्म करने के बाद से आप उसको ठंडा पानी में डाल देंगे तुरंत।
तो ये क्या होता है कि fishing hook जो है वापस हार्ड हो जाता है। अगर आप चाहते हैं कि हार्ड नहीं हो तो उसको गर्म कीजिए, ठंडा होने के बाद से बेंड कर दीजिए। बेंड करके करने के बाद से आप वैसे ही उसको छोड़ दीजिए, ठंडा होने दीजिए। और जो सुई का मुंह है जिधर हम धागा डालते हैं उधर आप पतला वाला धागा डालिए, डाल करके उसको बांध लीजिए और आसानी से pothiya मछली का शिकार करेंगे। लेकिन ध्यान रखना है सर कि सुई का जो नोक है उस जितना ज़्यादा शार्प होगा, जितना ज़्यादा नोकीला होगा, उतना बेहतर तरीके से pothiya मछली का शिकार होगा। Thank you sir. अगला कमेंट है रोहित पटेल के तरफ से, लिखते हैं कि snake head मछली नदी में बहुत दिखाई देता है पर किसी भी प्रकार के हुक चाहे फ्रॉग हो नहीं पकड़ रहा है, क्या करें? देखिए सर, अगर snake head बड़ा है, मतलब 100 ग्राम, 200 ग्राम, 300 ग्राम या 2 किलो 3 किलो की snake head है, उसका शिकार करना चाहते हैं तो उसके लिए चारा अलग है। अगर snake head छोटी है, मतलब 5 इंच, 6 इंच, 8 इंच की है, तो उसका चारा अलग है। इसका ख्याल कीजिएगा सर। तो मैं यहाँ बता रहा हूँ आपको बड़ी snake head का चारा। जब भी आपको बड़ा snake head दिखाई देता है जिस, जिस जगह पर और उसका आप शिकार करना चाहते हैं तो बेहतर चीज़ है, सबसे बेहतर चीज़ है कि आप जिंदा pothiya मछली लें। जिंदा pothiya मछली, pothiya को बहुत से जगह सिधरी मछली भी बोलते हैं, तो जिंदा pothiya मछली लें। आप जब भी शिकार करने जाएं, यानी पानी का कोई एक छोटा सा डब्बा ले लें, उसमें जिंदा pothiya डाल दें, या छोटा सा pothiya शिकार करने का fishing hook लेकर के जाएं, वहाँ शिकार करें और पानी में जिंदा रखें। जिंदा रखने के बाद से जब आप snake head का शिकार करना चाहते हैं तो आप जिंदा pothiya मछली को पीठ के ऊपर से हुक लगाएं और हुक बिल्कुल पार कर दें, यानी pothiya मछली लटकती हुई दिखाई दे और तुरंत उसको पानी में डालिए। इसका रिजल्ट ये होता है कि बहुत तेज़ी से snake head पकड़ती है, बड़ी वाली जो 2-4 किलो 5 किलो की होती है, सब बड़ी स्नेक, यानी इस तरह से आपका कांटा पकड़ेगी कि अगर आप सावधानी से अपना fishing road की तरफ नहीं देखेंगे तो हो सकता है कि आपका fishing road भी लेकर पानी में चली जाए, इतना तेज़ी से मछली खींचती है उसको। लेकिन उसमें थोड़ा सा आपको सब्र की ज़रूरत है। आप कंटिन्यू वॉच कीजिए अपने फिशिंग बबलर की तरफ, अगर आप बबलर का इस्तेमाल कर रहे हैं तो, क्योंकि वो अचानक बिना सिग्नल दिए हुए, बिना मतलब बिना सिग्नल दिए हुए अचानक लेकर के आपका चारा भागेगी वो। तो जैसे ही वो लेके जाए उसको मौका नहीं देना है। बबलर जैसे ही पानी के अंदर डूबा आप तुरंत खींचिए, क्योंकि उसको लेट करेंगे तो कुछ आगे जा कर के उस चारा को छोड़ देगी, क्योंकि बंसी जो है यानी fishing hook जो है वो खुला हुआ है, उसके मुंह में चुभेगा और तुरंत चारा छोड़ देगी। तो ख्याल कीजिएगा, जैसे ही आपका बबलर नीचे जाए पानी में, तुरंत fishing road को बाहर खींचिए।
अगर आप snake head का शिकार धान के खेत में कर रहे हैं, बरसात का मौसम अभी है, धान के खेत में भी बड़ी बड़ी snake head होती है, तो अगर आप snake head का शिकार धान के खेत में कर रहे हैं तो उसमें हम लोग क्या करते हैं कि pothiya मछली को वैसे ही लगाते हैं। लगाने के बाद से धान के खेत में जहाँ खाली जगह है वहाँ हम बंसी या Fishing hook को टप पानी के अंदर गिराते हैं, यानी पानी के अंदर गिराने के समय टप से आवाज़ होता है, एक साउंड आता है, और आप उसको धीरे धीरे ऊपर नीचे हिलाएंगे। जैसे ही आपके Fishing hook में या fishing road में वाइब्रेशन होगा, आप तुरंत fishing road को बाहर खींचेंगे। इस तरह से आप snake head का शिकार कर सकते हैं। तो ये दो तरीका है, आप नदी में, तालाब में, डैम में शिकार करें या धान के खेत में शिकार करें, इस तरीका का, दोनों तरीका का ख्याल कीजिएगा और आसानी से शिकार कीजिएगा। ये एक चीज़ चीज़ हो गया। दूसरा चीज़ है घोंघा। घोंघा से भी आप छोटा snake head है या बड़ा snake head है, दोनों का शिकार करेंगे। घोंघा के तोड़ेंगे तो उसके बॉडी के अंदर जो वाइट वाला निकलता है उससे शिकार करना है आपको। छोटा टुकड़ा लगाइएगा, छोटा snake head मिलेगी, बड़ा टुकड़ा लगाइएगा, बड़ा snake head मिलेगी। इसका ख्याल करके आप शिकार कीजिए। तो ये तरीका था कुछ snake head को शिकार करने के लिए। और भी बहुत सारा चारा है, मैं दूसरा video बना के अपलोड करूंगा। ओके दोस्तों, video काफ़ी लंबा हो रहा है। Sundar Bihar देखने के लिए धन्यवाद, शुक्रिया, thank you.